अगस्तो निसोनब्बे दिल्ली के माहौल में बदसात वाली योमस थी लेकिन इससे ज्यादा अगडी जातियों के नौजवानों के आग्रोश की गर्म केंद्र की ततकालीन वीपी सिंग सरकार ने मंडल आयोग के सिफारिशों को लागू किया था जिसके तहत अन्य पिछड़े वर्ग के नौजवानों के लिए नौकरीयों में 27 फीसादार अख्षड की बात थी साथ अगस्ट 1990 को ततकालीन प्रधान मंत्री विश्वनात प्रताप सिंग न संसत में इसका ऐलान किया तो देश जाती की उनमादी याग में छुलसने लगा तो करभीम रावंबेट करकिस ने आए वर्ष में एक फाइसला हाल में सरकार ने लिया कि पिछडे वर्ष को हम सरकारी नोकरियों में और पब्लिक सेक्टर में स्थान देया सत्ता के इस धाचे में देश की चलाने और सवाणने में उसके फाइसला करने में हम इससेदारी देने चाहते हैं उस समय तक सरकारी नौकरियों और श्रेक्षणिक संस्थाओं में अनुसूचित जाती के लोगों को 15 फीसद और अनुसूचित जन्जाती के लोगों को 7.5 फीसद आरक्षण की सुमिधा थी। सरकार चाहे जो दुहाई दे रही थी। लेकिन समाज के अगड़े तपके के नौजवानों और लोगों के धधकते अर्मान सडकों पर मरने मारने की अकस्वे खाने लेगे। से खून भी बहाएंगे। जगा जगा पुलिस की लाठियां चली। सरकों पर चीतकार और उबाल अपना लाल रंग दिखाने लगा, जाती अपना निर्मम रूप दिखाने लगी। लेकिन इस से ज्यादा इस मुद्दे पर देश की राजनेट सुलगने लेगे। ये सही है कि 1989 के लोग सभा चुनाओ के दौरान जनता दल के घोशना पत्र में मंडल आयोग के सिफारिशों को लागू करने का बादा थी। लेकिन जनता दल सरकार में प्रधान मंत्री वीपी सिंग के खिलाब वो प्रधान मंत्री के पत से बर्खास देवी लाल ने मोचा खोल दिया। और देवीलाल को हवा दे रहे थी, पूर प्रधार मंत्री चंद्रशेखर, जो नौ महीने पहले ही वीपी सिंग और देवीलाल के सियासी धोखे के शिकार हुए थी। देवीलाल वीपी सरकार के खिलाफ एक बड़ी रैली करने जा रहे थी। वीपी सिंग को उनके बेहत करीब आचुके शरदयादों ने सलाह दी कि क्यों नहीं मंडल आयोग के सिफारिशों को लागू कर दिया जाए। राम विलास पासवान समेट कई नेता इसके पक्ष में थी। अपर कास्ट के हैं और वो मंडल कमिशन को लागू करवाएंगे तो उस पर इतना बड़ा रियक्संस होगा यह दिमाग मनिक था। प्रदान मंत्री से बात कहीं कि यह मानिफेस्ट होगा भी है दो मैनिफेस्ट होगा चुका है इसको लागू करिए और इस तरह इसे वह लागू हुआ। विलाज नीतिक जानकार मानते हैं कि वीपी ने सियासी जोड़ घटाव भी ठीक कर लिया। उससे पहले बाबा साब अमबेटकर को भारत प्लत्म दे चुके थी, मुहम्मद साहब के जन दिन पर छुट्टी का एलान कर चुके थी और अरक्षर से अन्य पिछले वर के लोगों को साधने की कोशिश। चुनावी गड़ित में वीपी सिंग का ये हिसाफ काम नहीं आया, लेकिन वीपी के फैसले ने देश की राजडीत पिछलों की बेहतरी के इस कदम ने अगडों की नजर में उने खलनायक पना दिया। पुरूफ पिछलों के लिए गड़ीत अगडोर रखे आपते नहीं थे लिहाजा वहाँ से लिए लूज बाटेश पड़न की जाड़ितिन नजरी आपड़न की वहां से भाल प्रदेश सबसे जयादा पिहार और उत्रब्रदेश के लगड़े नहीं थे लिए नहीं थे लि लोग सभा के लिए 149 सीटें आती थी यानि लोग सभा की कुल सीटों की एक दियाए यानि दोनों राज ये ये तै करने का दमखम रखते थे कि दिल्ली पर राज कौन करेगा इसे लिए आरक्षर का फायदा पाने वालों ने वीपी की जैजैकार शुरू की तो अगड़ी जा को आरक्षर ने देश की राजनीत को बदल दिया दलितों और पिछडी जातियों के बीच से नया नित्रत्व उभरा उस फैसले के छठे साल में हिंदुस्तान को पहली बार एक पिछडा प्रधार मंत्री मिला देवेगोडा के रूप में और सात्वे साल में एक दलित राष झाल